दोस्तों बात करें तो Bitcoin ने अभी 52,500 का लेवल को टच किया, उसके बाद दोबारा इन्होंने 58,000 का पीक लगाया, उसके बाद अभी जो है 57,000 के आसपास पे ट्रेड कर रहा है। लेकिन यहाँ पे एक मैजिकल चीज़ ये हुई कि Bitcoin में तो अच्छा खासा डंप देखने को मिला, लेकिन अल्ट कॉइन में कोई भी नोटिसेबल डंप हमें नहीं देखने को मिला, जो कि बुल रन की सबसे बड़ी निशानी है। मतलब ये कि लोग जो है अल्ट कॉइन के लिए काफ़ी पॉजिटिव हो रखे हैं, उसकी बहुत सारी वजह है। पहली वजह तो यही है कि ट्रंप के विनिंग के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ट्रंप जो है Bitcoin के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। गवर्नमेंट में कुछ ऐसे रूल रेगुलेशन आ सकते हैं जो Bitcoin को सपोर्ट करता हो। उसके बाद पॉजिटिविटी की और भी बहुत सारी वजह है। 15 सितंबर को crypto का एक बड़ा इवेंट होने वाला है। उसके बाद सीजेड बाइनेंस 29 सितंबर को जेल से बाहर आने वाले हैं। उसके बाद बात करें तो कुछ दिन पहले ही Bitcoin हाल्विंग हुई, छः महीना पहले करीब, और Bitcoin हाल्विंग के छः महीने से साल भर के अंदर Bitcoin में एक बहुत ही अच्छा पंप देखने को मिलता है, बुल रन देखने को मिलता है। साथ ही साथ सीपीआई डेटा के पॉजिटिव आने की भी रिपोर्ट है। दोस्तों अगर बुल रन की शुरुआत होगी तो शुरुआत MEME coin से ही होगी, क्योंकि लोगों को रातों रात करोड़पति फास्ट और तेज़ी से बनना बहुत पसंद है, लॉटरी खेलना लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। आपको याद होगा 2021 के बुल रन की जो शुरुआत हुई थी वो एलन मस्क ने किया था। Doge coin को एक के बाद एक लगातार ये पंप करते जा रहे थे और दोस्तों एलन मस्क ने फिर से वही काम करना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे एक्स पे आप देख सकते हैं बार बार ये Doge को प्रमोट कर रहे हैं indirectly. Department of government efficiency, यानी एक तीर से दो निशाने लगा रहे हैं। ये कह रहे हैं कि भैया मैं किसी न किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आ रहा हूँ। कुछ दिन पहले इन्होंने ट्रंप का इंटरव्यू भी किया था और ये ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं, तो उनको रिटर्न में कुछ ना कुछ मिलेगा गवर्नमेंट में, या फिर कैबिनेट मिनिस्टर की पोस्ट मिलेगी, या किसी तरह का कुछ ना कुछ इनको इन रिटर्न सपोर्ट के मिलने ही वाला है। और इनको अगर किसी तरह का सपोर्ट मिला तो crypto को सपोर्ट मिलेगा और ख़ास जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा वो Doge coin को फ़ायदा होगा। Doge coin एक्स पे एज ए पेमेंट गेटवे हो सकता है, तो वो लोग जो crypto को नापसंद करते हैं उनकी भी मजबूरी हो जाएगी ट्विटर पे या फिर एक्स पे Doge के ज़रिए पेमेंट करने की। तो ये Doge coin और crypto का बहुत बड़ा यूज़ होगा। इस बात को एलन मस्क भी अच्छे से समझते हैं कि उनके बोलने से इस बार कुछ नहीं होने वाला, तो वो कुछ न कुछ इस बार करके दिखाएंगे Doge coin के लिए।
तो आपकी लिस्ट में पहले नंबर पे Doge coin ज़रूर होना चाहिए। पहला जो हमारा MEME coin है वो Doge coin ही है। दोस्तों Doge coin already high cap coin है, तो इससे अगर आप ये चाहते हैं कि हंड्रेड एक्स तक का आपको रिटर्न मिले तो दैट इज़ इम्पॉसिबल, लेकिन टेन एक्स तक का रिटर्न की आप उम्मीद बिल्कुल कर सकते हैं Doge coin से। दोस्तों हमारी लिस्ट में दूसरा कॉइन होने वाला है, वो भी डॉक्स ही है। अरे यार क्या है ये, कुत्ता बिल्ली के अलावा कुछ नहीं चल रहा आजकल यार मार्केट में। दोस्तों पिक्सल वर्स की बात करें तो इन्होंने ज़्यादातर लोगों को कोई ना कोई फालतू रीजन की वजह से एयर ड्रॉप दिया ही नहीं, जिसकी वजह से कम्युनिटी इनसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई। और बात करें तो जब एक्सचेंजेस पे आया तो ये फाइव एक्स से लेकर टेन एक्स तक डाउन चला गया। आज की डेट में इस कॉइन की कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन Doge coin ने कुछ ही दिन लोगों को एक दो दिन या फिर पाँच दस मिनट लोगों ने काम किया और एक अच्छा पचास डॉलर से लेके पाँच सौ डॉलर तक की लोगों ने इनकम करी। तो Doge coin ने मार्केट में इस तरह के कॉइन के एक अच्छा सेंटीमेंट बना दिया है। और चूंकि इसकी कम्युनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो इन फ्यूचर इसमें एक बहुत ही अच्छा हंड्रेड एक्स, जिसकी आपको उम्मीद थी अभी हंड्रेड एक्स तक का इसमें रिटर्न आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करें तो इसके 3.7 मिलियन सब्सक्राइबर हैं ट्विटर पे, जो इसको एक अच्छा बूस्ट दे सकते हैं इन फ्यूचर। साथ ही साथ इसका मार्केट कैप अभी 500 मिलियन का है, जिसमें अच्छा मूवमेंट धीरे-धीरे आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें खास के इंडियन कम्युनिटी की, तो ज़्यादातर लोग Shiba Inu, Doge coin या जितने भी MEME coin, फर्जी कॉइन है, यही लेके बैठते हैं और सोचते हैं कि करोड़पति हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं होने वाला भैया, पोर्टफोलियो सही से मैनेज करना पड़ेगा। तो आप अगर MEME coin ले रहे हैं तो पाँच से दस परसेंट मैक्सिमम ही लें। बाकी डिटेल के लिए आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, इसमें मैंने डिटेल में बताया है कि आपका पोर्टफोलियो किस तरह का होना चाहिए लॉन्ग टर्म अच्छा गेन करने के लिए। दोस्तों इस लिस्ट में जो तीसरा कॉइन होने वाला है वो हमारा है brett. brett की बात करें तो ये बेस ब्लॉकचेन का सबसे बड़ा MEME coin है और बेस ब्लॉकचेन के बारे में आपको पता होगा, ये कॉइन बेस का ब्लॉकचेन है। तो इन फ्यूचर ये कॉइन बेस पे भी लिस्ट हो सकता है और अगर ये कॉइन बेस पे लिस्ट होता है तो 50x से 100x जाना इसका बिल्कुल श्योर है। बात करें मार्केट कैप की तो इस टाइम इसका मार्केट कैप 764 मिलियन का है, जो कि ठीक ठाक है और मार्केट कैप अभी बहुत ज़्यादा ग्रो होने की पॉसिबिलिटी है। दोस्तों एक्स पे इसके 133 के की कम्युनिटी है, जो कि तेज़ी से ग्रो हो रही है। ये बहुत बड़ी कम्युनिटी नहीं है, लेकिन मार्केट में इस कॉइन की हाइप बहुत ज़्यादा है। और मार्केट कैप की बात करें तो इसका मार्केट कैप 764 मिलियन का है, जो कि ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। दोस्तों हमारी लिस्ट में जो फोर्थ कॉइन होने वाला है वो मायरो होने वाला है। मायरो की बात करें तो अभी ये बहुत ही अच्छे प्राइस पे अवेलेबल है, 80% जो है डाउन है अपने पीक से।
इसके बात करें तो एक्स पे इसके 73 के सब्सक्राइबर हैं। उसके बाद मार्केट कैप सिर्फ 67 मिलियन का है। अगर 10 एक्स भी मार्केट कैप जाता है तो या फिर अपना पीक को दोबारा टच करता है तो आपको 8 से 10 एक्स का प्रॉफिट हो सकता है। हमारी लिस्ट में जो फिफ्थ कॉइन होने वाला है वो पोंके है। एक्स पे इसके 126 के सब्सक्राइबर हैं। मार्केट कैप इसका 144 मिलियन का है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। दोस्तों एक बात मैं फिर से बता दूं कि अगर आपको ये meme coin टेन एक्स से लेके हंड्रेड एक्स तक का प्रॉफिट दे सकते हैं तो ये आपको पोर्टफोलियो को डुबा भी सकते हैं। इसलिए एक परफेक्ट पोर्टफोलियो आपका बनाना ज़रूरी है। मैक्सिमम meme coin में फाइव से दस परसेंट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी पोर्टफोलियो के डिटेल के लिए आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों आप लोगों से एक कंप्लेन भी है, वीडियो पे व्यू अच्छे आ जाते हैं लेकिन लाइक और कमेंट नहीं आते, तो वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें, इससे हमारा मोरल बूस्ट होता है। Thank you very much.